वैसे तो जंगल में शिकारियों की कोई कमी नहीं होती जंगल में बहुत सारे जानवर शिकार करने के लिए बागते हैं और बहुत सारे जानवर इन शिकारी जानवरों से बचने के लिए बागते हैं लेकिन जंगल में सिर्फ उनी शिकारी जानवरों की बात होती है जो काफी बड़े और ताक्तवर होते हैं आज हम जिस जानवर की बात करने जा रहे हैं वो साइज में तो इतना बड़ा नहीं लेकिन उसके कारणामे बड़े जानवरों से भी ज़्यादा है हनी बैजर को जंगल का सबसे फियरलेस एनिमल माना जाता है समय आने पर ये बड़े जानवरों से भी दो-दो हाथ कर लेते हैं आज हम आपको इस वीडियो में इस जानवर की ऐसे कारणामे दिखाएंगे जो आपको हैरान कर देंगे हनी बैजर वर्सस लेपरड दिन के समय एक लेपरड बूजन की तलाश में निकलता है तब ही उसकी नजर एक हनी बैजर पर पढ़ जाती है और वो उस पर हमला कर देता है लेकिन एक हनी बैजर पर काबू पाना इतना असान नहीं होता तब ही वहाँ पर उस हनी बैजर का दूसरा साथ ही पहुँच जाता है जैसे ही लेपड को उसके बारे में पता चलता है तो वो साफदान हो जाता है तब भी दूसरा हनी बैजर उस लेपड पर इतनी तेजी से हमला करता है कि उस लेपड को बागना पड़ता है अब उस लेपड की इतनी हिमत नहीं कि वो दोबारा इंसे पंगा ले हनी बैजर वरसस Snake इस वीडियो क्लिप में हम देखते हैं कि ये एक हतरनाक साथ हनी बैजर पर हमला करता है लेकिन अब साथ पर किया हमला बहुत महंगा पड़ने वाला है क्योंकि उस हनी बैजर को इस जहरीले साथ के काटने का कोई असर नहीं होता लेकिन जब हनी बैजर उस साफ पर हमला करता है तो वो साफ वहाँ से बागने की कोशिश करता है वो हनी बैजर उस पर हमला करता है और अपने पंजे और अपने मजबूत दालतों से उसे मार डालता है हनी बैजर के ज़्यादा तर मुकाबले इन सांपों के साथ ही होते हैं हनी बैजर वर्सस वॉल्वस इस वीडियो क्लिप में हम देखते हैं कि 10-12 वॉल्वस एक हनी बैजर को पकड़ कर उसको मारने की कोशिश करते हैं इतनी ज़्यादा संक्या होने के बावजूद भी वो बेड़ी उस हनी बैजर को नहीं मार पाते वो हनी बैजर उन वॉल्वस के हमलों का सामना करने के लिए उन पर पल्ट वार करता है ऐसा करने पर वो उनके गेरे से निकल जाता है अब ये वुल्वस उसको पकड़ने की दोबारा हिमत नहीं करेंगे हनी बैजर वर्सस कोर्पियन एक हनी बैजर बोजन की तलाश में निकलता है बुखा होने के कारन उसकी हालत ऐसी है कि उसके सामने जो भी आ जाए वो उसी को खालेगा तब ही उसकी नजर एक बिच्छू पर बढ़ती है और हनी बैजर उसको पकड़ने के लिए उस पर हमला करता है लेकिन जवाब में वो बिच्छू भी उस पर डख मारता है लेकिन साब की तरह इस बिच्छू के हमले का भी इस हनी बैजर पर कोई असर नहीं होता है लेकिन हनी बैजर वापस उस पर पड़ट वार करता है हनी बैजर के इस तरह हमला करने के कार्ण वो शेर भी पीछे हटने लगता है क्योंकि इसकी मोटी चबड़ी होने के कार्ण इस पर बड़े जानुरों की हमले का भी कोई असर नहीं होता इसलिए ये शेरों से मकाबला होने पर भी नहीं गबराता और उनका डटकर मकाबला करता है तो दोस्तों मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो किर्पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें